हेलो अब्रिबन कई सारे डिपार्टमेंट हैं जिसमें यह वेकेंसी है यहाँ पर सीड भी काफी अच्छी है कंडिड़ेट ऑनलाइन अफलाइन दोनों दरह से अपलाइ करेंगे एप्लिकेशन फीज फूर जेनरल काटेग्री वनली एथंड़ रुपीज है एप्लिकेशन फीज और कम हो जाएगी और यह इंस्टिशूशन फी काफी रिनॉंड है तो गाइज इस डिगार्डिंग फुल इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी हेलो गाइज मैं कविता कुसूम अपने इस यूट्यूब चैनल कविता हालो क्लासेश में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ गाइज अगर आप इस चैनल पर निव हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं आपको बतातों कि इस चैनल पर आपको PhD अड्मिसर नोटिफिकेशन और टीचिंग पोस्ट, असिस्टन प्रोफेसर, असोसियेट प्रोफेसर और प्रोफेसर रिकूट्मेंट से रिलेटेड अप्डेट अल अवर इंडिया से मिलेंगे आद्धी इजूकेशन सब्जेक्ट से अगर आप UGC NET, SET या PhD इंटरेंस एक्जाम की प्रोफेसर कर रहे हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन में आपके साथ सेयर करूँ उसकी इमेडियत नोटिफिकेशन आपको मिलें आप उसे इमेडियत देख पाएं और अगर आप पहने से सब्सक्राइब हैं तो इसे लाइ इस उनिवर्सिटी के ओपीसियल वेबसाइट के रिक्रूटमेंट पॉर्टल में आप जाएंगे देन आपका इस तरह का पी जाएगा इसमें आप इस कॉल करके नीचे जाएंगे तो यहां पर आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन सो हो रहा है इसके अंदर में आपको फ्ल आप ओनलाइन एप्लिकेशन फर्म दिया हुआ है यहां से आप इसको देख सकते हैं जैनरल इंस्ट्रक्शन एंड हाड कोफी समिशन हाड को कैसे समीट करेंगे इस रिगार्डिंग इंफर्मेशन आप देख सकते हैं यूजी सी रेगुलेशन है दैन सेलेक्शन करेडरिया दिया हुआ है इन सबको आप अपन करके देखेंगे यह नोडिफिकेशन है जो कि 6 जनवरी 2024 को आई है फैकल्टी रिप्रूट्मेंट एसिस्टन प्रॉफेसर और कॉंट्रेक्ट बेसिस एट एसोई और सी यूजी के यहां पर सेवन डिपार्टमेंट है अपलाई के लिए होस डिपार्टमेंट आपका Electrical and Electronics Engineering, SOE के अंदर में इसमें 13 सीट अब लेवल है दन Civil Engineering में यहां पर 3 सीट है, Computer Science and Engineering के अंदर में 9 सीट है, Electronics and Communication Engineering के अंदर में 8 सीट है, Electrical and Electronics Engineering के अंदर में 4 सीट है, Information Technology में 6 सीट है, Computer Application में 6 सीट है यहां पर PhD Holder Candidate को 42,000 पर मन्त मिलेगी, Without PhD 40,000 पर मन्त मिलेगी, Other Condition भी दिया हुआ, इसे आप देखेंगे, Then यहां पर How to Apply दिया हुआ, कैसे अपलाई करेंगे, इसकी Detail है हां दिये भी है, Candidate यहां पर Online and Offline दोनों तरह से अपलाई करेंगे, Online Apply के लिए यह लिंक दिया Certificate, Specialization, Proof that General are Approved by UGC, Then Experience Certificate, Award, यह सारे Certificate को Inclose करके आपको University में Send करना है, जो कि आपका 15 February 2024, On Before University में Receive हो जाने चाहिए, Application Fees यहां पर 810 रुपीज है, For General Category, 165 रुपीज है, For SCST Candidate, Application Fees यहां पर Online जाएगी, जो कि आप Net Banking या Debit कार्ट के थुरू कर सकते हैं, DD या Check यहां पर Accept नहीं की जाएगी, तो Guys, Is Regarding यह Full Information थी, इसके अंदर में एक और Notification है, वो भी मैं आपके साथ Share कर रही हूँ, Guys, यहां से एक और Vacancy IV है, जो कि 31 December 2023 को आई है, Faculty Recruitment Assistant Professor in Contracts in the Department of Instrumentation, इसके लिए Essential Qualification है, PhD यहां पर Desirable है, अगर Candidate PhD Holder है, तो उस Case में यहां पर 42,000 पर मन्त मिलेगी, PhD नहीं है, तो उस Case में 40,000 पर मन्त मिलेगी, Then, यहां पर आपका period of appointment दिया हुआ है, जो कि initially one year है, online apply के लिए यहां पर link दिया हुआ है, application fees 810 रुपीज है for general candidate, 165 रुपीज है for SCST candidate, यहां भी application fees online mode में जाएगी, यहां पर online apply की last date 1 February 2024, and hard copy receive करने की date 8 February 2024 है, hard copy send करने के लिए यहां पर address दिया हुआ है, इस address पर hard copy को आप send करेंगे, यहां पर telephone number दिया हुआ, अगर आपकी कोई query हो, तो यहां पर आप contact कर सकते हैं, यहां जो department है apply करने के लिए, वो दो department है, फॉस्ट आपका electronics है, जिसमें 2 seat है, and second department instrumentation है, जिसमें की 1 seat है, I hope you information आपके लिए useful होगी, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो like कीजेगा, और इस तरह के update के लिए चैनल को subscribe करना ना भूले, मिलते हैं फिर next video में next information के साथ, thank you so much for watching,